इस स्मूदी बनाना बताती हूँ आज मैं पैनेपल के स्मूदी बताऊंगे किस तरह से बनाना हमें एक जार चाहिए यह देखिए हमारे पास यह कुछ टुकड़े अननास के हैं कुछेनी के जोरत होगी यह देखिए और हमारे पास बनानास के लिए यह बदाम के टुकड़े सबसे पहले हम इसमें हमारा ये देखिए एक चमच बड़ा चमच करीबन 100 ग्राम दही का है उसमें हमारा नास लाव देंगे और इसमें हम चीनी स्वाद के अन्पसार डालेंगे हम बढू से मिकसर में चला लिए यह दिखिए हमारा यह तीयार हो कर दो पनार में पर से बार इसमें डाल इसमें हम बर्फ का क्यूब डाल देंगे यह देखिए इस तरीके से आप नहीं भी डाल सकते हैं डाल देने से इसमें जाता स्वाद आता है ठंडा ही ठंडा यह अच्छा लगता इसमें हम बदाम का यह देखिए टुकडा इस तरह से डाल देखिए हमारा स्मूदी त्यार है इसे आप बिजिए बनाईए पने दोस्तों को यह देखिए इस तरह से और हमारा वीडियो देखना न भूले थैंक यू